केंद्री ग्रहम अंत्राले ने मुख्यमंद्री कमलनाथ के खिलाफ 1984 के सिख विरोधी दंगे के मामलों को खोलने के प्रस्ताप को मन्जूरी देती है वहीं शिरोमणी अकाली दल के दिल्ली के विधायक मनजिंदर सिंग सिरसा ने दावक किया है कि दो गवाहा कमलनाथ के खिलाफ गवाही देंगे देखे इस पूर्ट में पीचे दंपरम डीके शिवकुमार जैसे कॉंग्रिस निताओं के खिलाफ जाच एजन्सियों के कस्ते शिकंचे के बीच अब प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ की मुश्किले भी बढ़ सकती है पहले से ही मुख्यमंत्री कॉंग्रिस में अंतरकलह की चुनौती से जूच रहे कमलनाथ के लिए एक और बुरी खबर है ग्रहमंत्राले उनके खिलाफ 1984 केश सिख विरोधी दंगो के मामले को दोबारा खोलने चा रहा है मैं शिरोमणी अकाली दल के दिल्ली के विधायक मंजिद्दर सिंग सिरसा ने दावा किया है कि दो गवहा कमलनाथ के खिलाफ गवाही देंगे आज संजे सूरी जो की 601 बटा चुरासी FIR है जुसको दुबारा से खोला गया है कि कमलनाथ जो मद्या परदेश के मुख्यमंत्री उनका क्या रोल था 1984 के रकाब गंज के कतल्याम के अंदर उसमें संजे सूरी जी ने अपनी विटनेस देने के लिए आज SIT के पास अपनी बांग रखी है SIT को काहा है संजे सूरी ने कि वो इस केस में गवाई देने को त्यार है संजे सूरी औरेडी नानामती कमिशन के आगे ये गवाई दे चुके हैं कि कमलनाथ वहाँ पे था और कमलनाथ ने इस्टिगेट किया क्राउड को आज मुक्तियार सिंग भी SIT को रिटन में अपनी अप्लिकेशन दे रहे हैं कि वो भी गवाई देने के लिए त्यार हैं अब कमलनाथ के दिन गिंती के हैं बड़ी जल्दी ही 1984 के कत्रयाम के केस में कमलनाथ को जेल जाना होगा कुल मिलाकर मंजिद्दर सिंग सिरसा ने दोनों गवाईों को सुरक्षा देने की भी मांग उठाई है क्योंकि दोनों एक राजी के सीम के खिलाफ गवाई ही देने वाले हैं आपको बताने कि ये गवाई संजय सूरी और मुक्तियार सिंग है सूरी अब इंगलेंड में रहते हैं जबकि सिंग अब पटना में रहते हैं परहाल सियम की मुश्किलें बढ़ सकती है प्यूर रिपोर्ट, MP News, दिल्ली